हेलो मेरी यूट्यूब फैमिली, कैसे हैं आप लोग? आशा करती हूँ आप लोग सब स्वस्थ होंगे, मस्त होंगे। तो फ्रेंड्स, मैं आज आपके लिए लेके आई हूँ नॉनवेज की एक ऐसी बेहतरीन सी रेसिपी जो खाने और देखने दोनों में ही लाजवाब है। ऐसा लगेगा कि किसी रेस्टोरेंट में बैठ के खाना खा रहे हैं। तो साउथ की ये डिश है और जो बहुत ही फेमस है। फ्रेंड्स, इसके लिए पहले हम bunparotha के लिए आटा लगा लेंगे। इसके लिए ले लिया है मैंने आधा किलो Maida. इसमें डाल देंगे नमक, थोड़ा सा हम इसमें डालेंगे Baking Soda एक चौथाई चम्मच। ज़्यादा नहीं डालना Baking Soda, वरना कड़वा लगने लगेगा। और Baking Powder एक छोटा चम्मच भर के डाल देंगे। साथ ही हम इसके डालेंगे दही दो चम्मच और इसको गूँथेंगे हम दूध से। तो फ्रेंड्स, ये जो आटा हम लगाएंगे आज दूध से लगाएंगे, क्योंकि दूध से लगाने से एक तो इसमें लचीलापन बहुत आ जाएगा दूध से, और दूसरी बात अंदर से ये सॉफ्ट बनेंगे और बाहर से क्रिस्पी क्रिस्पी बनेंगे। तो ये दूध जो मैंने लिया है ये ठंडा नहीं लेना आपको, थोड़ा सा हल्का गर्म लेना है दूध, तो ल्यूक वार्म लेना है और इससे हम हल्के हल्के आटा गूंदते जाएंगे। तो आटा भी आपको ऐसा नहीं कि मुक्कियाँ मारनी है खूब सारी या कुछ करना है, तो देखते जाइए, इसको फॉलो करेंगे और थोड़ा थोड़ा दूध डाल के हम इसको अच्छे से, जैसे क्रम्बल नहीं बनाते उस टाइप से बना बना के हम इसको गूँथेंगे। तो पहले हमें क्रम्बल बनाना है थोड़ा थोड़ा दूध डाल के, और उसके बाद हम इसको थोड़ा थोड़ा करके इकट्ठा करके गूँथेंगे। तो फ्रेंड्स, ये साउथ में ये रेसिपी बहुत बनती है केरला में। मेरे जानने वाले हैं एक जो केरला से बिलोंग करते हैं, उनके यहाँ पे sukkachicken और bunparotha मैंने देखा था बनते हुए, तो मैंने उनसे ये रेसिपी ली। तो मैंने कहा चलो भैया आपके साथ भी शेयर कर ली जाए। तो फ्रेंड देखिए, ये आटा जो है मेरा काफ़ी हद तक लग गया है। अब मैं इसको इकट्ठा कर रही हूँ, अभी भी ये पूरी तरीके से हुआ नहीं है। तो मैं आटे को जो बिखरा हुआ आटा है मेरा सबको इकट्ठा कर लूँगी, परात को साफ़ कर लूँगी। जो भी आप बर्तन लेंगे जिसमें भी आप आटा गूंद रहे हैं, तो आप सारा आटा इसको साफ़ कर लीजिएगा और इसको गूँथने का जो तरीका है वो देखते रहिए। वीडियो ज़रूर बड़ी हो जाएगी क्योंकि एक एक स्टेप को मैंने फॉलो करा है जैसे जैसे मैंने सीखा है। तो आप भी इस चीज़ को देखिए और सेम वैसे ही बनाएंगे तो आपका भी सेम सेम बनेगा, chicken भी और परोठा भी। तो देखिए आटा मेरा सारा इकट्ठा हो चुका है। अब हम इसमें अपने आटे में थोड़ा सा मैं दूध और डाल रही हूँ क्योंकि मेरे को ये टाइट टाइट सा लग रहा है, और इसको उंगलियों से जो मैं अंदर दूध को प्रेस कर दूँगी।
और इसको देखिए हमने कैसे आटे को गूंदना है, बाहर को इसको खींचना है और फिर अंदर की तरफ लेके आना है, इकट्ठा करना है आटे को, बाहर को खींचना है और फिर अंदर लेके आना है। देखिए अभी आटा आपको टूटता हुआ भी दिखेगा और अंदर से फटा-फटा भी दिखेगा। इसका मतलब ये है कि अभी ये आटे को हमें और देर तक गूँथना है। तो आप आटे को देखिए कैसे ये इसमें लोच आती जा रही है, जैसे जैसे आप गूँथते जाएंगे इसमें एक लोच आती जाएगी, लचीलापन आता जाएगा। तो अभी ये आटा गूँथा नहीं है, अभी हम इसमें <laughs> Oil भी डालेंगे क्योंकि हमने Oil पहले नहीं डाला था। मोस्टली हम Oil डाल देते हैं, लेकिन अभी हम इसमें Oil अब डालेंगे। अब इतना आटा मेरा गुथ चुका है, अब हम इसमें Oil डाल लेंगे। रिफाइंड Oil डाल लें आप, ऑलिव Oil डाल लें या देसी घी भी डाल सकते हैं इस टाइम पे। अब इस आटे को मैं फिर से लोच लगानी है जैसे मैंने पहले करा था, ताकि ये आटा जो है अंदर से भी लचीला हो जाए और बाहर से चिकना हो जाए। पूरे आटे को हमें ऐसे काफ़ी देर, मतलब 10 मिनट करीब लग जाते हैं इसको पूरे प्रोसेस को करते करते, तो आप उस हिसाब से कर लीजिएगा। और जब भी कोई मेहमान आए आपके घर तो ये डिश उनको ज़रूर खिलाएगा। तो ये तो मैं आटा जो मैंने आधा किलो लिया है, ये, ये मैंने 2-3 लोगों के हिसाब से लिया था, मतलब 4 लोग करीब खा सकते हैं इसको। और आप लें तो थोड़ा ज़्यादा लें अपनी फैमिली के हिसाब से, जिस हिसाब से भी वो लोग खाते हैं। तो मेरे यहाँ तो 2 ही बच्चे थे खाने वाले, आ, तो उनके हिसाब से मैंने लिया था। दूसरे दिन बच भी गए थे परोठे, तो उन्होंने गर्म करके माइक्रोवेव करके खाए थे। तो देखिए मैंने कर लिया है। अब इसको थोड़ा सा Oil में ग्रीस करके, ताकि ये हमारे जो ऊपर से परत है वो सूखे नहीं, आ, अंदर से और नीचे से दोनों तरफ से हम इसमें Oil लगा के इसको ढक के रख देंगे ताकि आटा हमारा सेट हो जाए। इसको भी हमें सेट करना बहुत ज़रूरी है, इसको रेस्ट देना बहुत ज़रूरी है, वरना इसमें जो खमीर नहीं उठेगा तो ये बहुत अच्छे से लचीले नहीं हो पाते। तो सबसे पहले आप यही काम करिएगा कि आटा लगा दें इसमें। आटा लगाने के बाद chicken बनने में हमारा टाइम नहीं लगता, तो जितनी देर हम chicken बनाएंगे आटे को रेस्ट मिल जाएगा और तब तक हम और काम कर लेंगे। तो चलिए मैंने ले लिया chicken. ये हर तरीके के पीसेस हैं इसमें, कोई ऐसा नहीं है बोनलेस ही लेना है आपको या कोई अलग से पीस लेने हैं। इसमें डाल देंगे अदरक लहसुन का पेस्ट, एक एक चम्मच दोनों ले लें आप। साथ ही डाल देंगे नमक, दही, सॉरी मैंने नमक पहले बोल दिया लेकिन नमक भी डलेगा, ये नमक मैं अब डाल रही हूँ। और साथ ही इसमें डालेंगे हल्दी का पाउडर, काली मिर्च पाउडर, क्या कर रही हूँ आज मैं, मेरे को समझ नहीं आ रहा, सब पहले ही बता दे रही हूँ। <laughs> कोई बात नहीं, पहले पता चल जाएगा तो पहले डाल देंगे ना, इसमें क्या हो गया। अब इसको अच्छे से आपको मिक्स करना है, आप चम्मच से चाहे चम्मच से मिक्स कर सकते हैं, चाहे हाथों से भी मिक्स कर सकते हैं, जैसे आपको कन्वीनियंट हो आप उससे अच्छे से मिक्स कर सकते हैं। अब इसको हमें देना है रेस्ट, तो इसको रेस्ट देने के लिए हम इसको थोड़ी देर छोड़ देंगे साइड पे, तब तक हम अपना मसाला तैयार कर लेंगे। तो इसको हो जाएगा, अच्छे से रेस्ट करने देंगे। तो ये मैंने यहाँ पे ले लिया Oil. Oil आपको अभी ज़्यादा लग रहा होगा क्योंकि मेरे को परिस्ता बनाना है। परिस्ता आप जानते हैं ना, गोल्डन ऑयल Onion जो होते हैं, गोल्डन प्याज। तो यहाँ पे मैंने दो प्याज को बारीक स्लाइस कर लिया है। अब इसको हम अच्छे से हाथों से खोल खोल के प्याज़ों को हम इसमें डाल लेंगे। Chicken मेरा आधा किलो से थोड़ा सा ज़्यादा था, तो आप उस हिसाब से देख लीजिएगा। आप प्याज देखिए मेरे गोल्डन होना स्टार्ट हो गए हैं। इसको खोल के डालने से ना प्याज जल्दी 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 गोल्डन होना स्टार्ट होते हैं, तो थोड़ा सा टाइम देंगे। और इस टाइम पे बिल्कुल आपको छोड़ना नहीं है, चलाते रहना है। और जहाँ से देखिए कहीं कहीं वाइट वाइट दिखाई दे रहा होगा तो वो भी जल्दी से गोल्डन हो जाएगा। तो मेरे को गोल्डन ही प्याज चाहिए, ब्लैक कलर नहीं चाहिए प्याज का। तो मैं इस टाइम पे इसको निकाल लूँगी ताकि ये और फ्राई ना हो, क्योंकि अभी ये गर्म है तो प्लेट में भी थोड़ी देर ये अपने हीट में भी पकती है। तो इस टाइम पे हम इसको निकाल लेंगे। ये प्याज जो है कोरमे में भी डलती है, बिरयानी बनाते हैं आप उसमें भी डलती है, कई ऐसी और डिशेस भी हैं जिसमें गोल्डन प्याज डलती है। तो देखिए इसको खोल देंगे अब, ताकि इसमें से जो है हवा निकल जाए और ये प्याज जो है हमारी क्रिस्पी हो जाए और इसका आगे का प्रोसेस जो है वो रुक जाए। तो अब मैंने Oil को थोड़ा कम कर लिया है और इसमें हम डाल रहे हैं कुटा हुआ लहसुन, कुटा हुआ अदरक। ये मैंने कूट के लिया है, आप इसको कूट के ही लें, इसका टेस्ट जो है ना बहुत ही औसम आता है इसमें। और इसको थोड़ा सा फ्राई करने के बाद मैंने ये डाल दी चार पांच मिर्चें स्लेट करके रखी हुई है मैंने। मिर्चों को आप कम ज़्यादा कर सकते हैं, बट ये जो मिर्चें हैं ना बराबर थी बिल्कुल।
इसमें ये भी इसमें डाल देंगे।
अब ये दो टमाटर मैंने बड़े बड़े थे वो काट लिए थे, रफली चॉप करे हुए हैं, और इनको भी ऐसे ही डाल दिया। साथ ही मैं डाल रही हूँ लाल सूखी मिर्च, थोड़े से टमाटर जब सॉफ्ट हो जाए ना आप तभी मसाले डालिएगा। धनिया पाउडर, <coughs> थोड़ा सा Garam Masala पाउडर और नमक मैंने मैरिनेशन में भी डाला था और इसमें भी डाल रही हूँ, तो दोनों में देख के डालिएगा आपने कितना डाला है उस हिसाब से डालिएगा। आप यहाँ पे चाहें तो देगी मिर्च या कश्मीरी लाल मिर्च भी डाल सकते हैं, क्योंकि मैंने मेरी जो मिर्चें हैं वो अच्छी खासी लाल हैं तो मैंने इसमें नहीं कुछ और यूज़ करा। आपकी अगर मिर्चें थोड़ी ऐसी हों तो आप इसमें यूज़ कर सकते हैं कश्मीरी लाल मिर्च। अब मैंने chicken डाल दिया, मैरिनेट होते हुए इसको आधा घंटा करीब हो गया था तो मैंने इसको डाल दिया। इसको अच्छे से पकाएंगे।
अब ये मैं डाल रही हूँ इसमें Curry patta. भाई साउथ की डिश हो और Curry patta ना हो ऐसा तो हो ही नहीं सकता ना। तो करी लीव्स मेरे पास अभी कम थे, दो तीन डंडियाँ ही मुझे मिली थी मांग मांग के, यहाँ पे किसी के पास थी नहीं और आज बाज़ार भी नहीं था तो मुझे करी लीव्स नहीं मिल पाई आज। तो दो तीन मैंने मांगी थी, बस वही मैं डाल पाई हूँ। आपके पास ज़्यादा हो तो आप ज़्यादा थोड़ी डाल दीजिएगा, उससे और भी टेस्ट आ जाता है इसमें। तो chicken को देखिए कितने अच्छे से पक रहा है और कलर देखिए कितना अच्छा रोगन आया है इसमें और कितनी अच्छी रंगत आई है। अब जो हमने प्याज ब्राउन करके रखी थी ना, उसको हम इसमें डाल देंगे। आप चाहें तो हाथों से क्रश करके भी डाल सकते हैं, बट प्याज जो है अच्छे से पकी हुई है तो मेरे को कोई टेंशन नहीं है इस चीज़ की, ये अपने आप ही अभी और गर्मी में पक जाएगी। यहाँ पे मैं डाल रही हूँ इमली को मैंने सोक करके रखा था, उसका पानी डाल रही हूँ मैं, रस डाल रही हूँ। आपके पास अगर इमली ना हो तो कोकम डाल लें। साउथ की डिशेस में थोड़ा सा खट्टापन भी डाला जाता है। अब मैं इसमें डाल रही हूँ धनिया पत्ता। chicken को आपको जितना सूखा करना हो उतना आप कर सकते हैं, या ग्रेवी थोड़ी रखनी हो तो आप वो भी रख सकते हैं। बट ये chicken आप खा के देखेंगे ऑसम बनेगा, मेरी गारंटी है। तो फ्रेंड्स मेरे यहाँ पे तो ये दो तीन लोगों के हिसाब से बना था और बाकी मैंने थोड़ा सा अपने आस पड़ोस में भी बांट दिया था। अब अपने आटे के ऊपर आ जाते हैं। देखिए फिर से मैंने आटे को ले लिया और फिर से वही कार्यक्रम शुरू कर दिया है। पाँच मिनट तक इसको अच्छे से मसल लिया और अभी आटा मेरा तैयार है। तो जब भी बनाएं तो आस पड़ोसियों को भी खिलाएं ज़रूर भाई, आस पड़ोसियों का बहुत बड़ा रोल होता है हमारी लाइफ में, तो उनके लिए ज़रूर, एक आध के लिए ज़रूर बनाएं और उनको ज़रूर खिलाएं। तो मुझे तो बहुत ही मज़ा आता है। आप मेरे को ज़रूर बताइएगा कौन-कौन लोग अपने पड़ोस में शेयर करते हैं सब चीज़ें, क्योंकि एक दूसरे की जब चीज़ें हम खाते हैं तभी हम सीखते भी हैं ना। तो खैर मैं नॉनवेज तो नहीं खाती, बट मैं अब बनाती ज़रूर हूँ अपने बच्चों के लिए, अपनी फैमिली के लिए। अपने मेरे ससुराल में सब खाते हैं। <laughs> आप देख रहे हैं ये टॉवल टंगा हुआ है मेरे कंधों पे। बहुत गर्मी है दिल्ली में भाई साहब, बहुत गर्मी है। और इस गर्मी में खाना बनाना, किचन में आना एक चैलेंज से कम नहीं होता। तो मैं पसीने पोंछती जा रही हूँ और खाना बनाती जा रही हूँ। तो आप इसको ना, आप चाहें तो थोड़ी देर आटे को और रखेंगे ना आप, तो ये और लचीला हो जाएगा। तो आप हाथों से भी कर सकते हैं, कलाकारी दिखा सकते हैं, और चाहें तो मेरी तरह बेलन से भी कर सकते हैं। इसको मैं अभी अपना कैमरा सेट कर रही हूँ ताकि आपको पूरी रोटी दिखा सकूँ कि कितनी आपको बेलनी है और कितना पतला करना है, ताकि आपको अच्छे से दिखे।
औसम वाली गर्मी हो रही है दिल्ली में। <laughs> कभी दिल्ली आए तो बताइएगा ज़रूर कैसी लगी आपको यहाँ की गर्मी। तो रोटी देखिए ये हाथों से भी फैला सकते हैं और जो बेलन से भी। हमें बहुत पतली रोटी बेलनी है इसकी, और बीच में से कहीं फट भी जाए ना, क्रैक आ जाए तो कोई दिक्कत वाली बात नहीं है, क्योंकि पतला करने में, खींचने में हो जाता है ऐसा। तो इस बात का आप बिल्कुल टेंशन मत लीजिएगा। देखिए मेरा भी हो गया है, ठीक है ना। तो मैं आपको सिर्फ इसलिए नहीं बता रही कि मेरा हो गया, क्योंकि खींचने में और पतला करने में अक्सर मैदे को ऐसा हो जाता है। लेकिन हमें इसका लच्छा बनाना है, ये अभी आपको पता भी नहीं चलेगा क्रैक्स कहाँ गए, ये वाले जो फट गए हैं रोटी। तो खींच खींच के आप इसको लंबा करते रहें, और टूट भी जाए तो भी कोई दिक्कत नहीं होती है, क्योंकि ये आराम से जुड़ जाती है और बन जाती है आराम से। तो देखिए मैं जहाँ जहाँ से मुझे लग रहा है ना थोड़ा मोटा मोटा है, मैं वहाँ वहाँ से और फैलाती जा रही हूँ इसको। अब इसको आपको कैसे इसको रोल करना है वो ज़रूर ध्यान से देखिएगा कि कैसे करना है। अभी तो मैं इसको खैर खींच रही हूँ। अब इसका एक कोना आपको पकड़ना है, कोई सा भी पकड़ लीजिए, और ये इसको ऐसे आपको इकट्ठा करते चले जाना है। अच्छे से सबको सेट कर लेना है और रोल कर, कर लेना है। जैसे हम लच्छा पराठा बनाने के लिए रोल करते हैं ना, बस वैसा ही रोल करना है। और जहाँ से आपको मोटा लगे वहाँ से थोड़ा सा और खींच लीजिएगा और इसको अच्छे से करके और नीचे की साइड पे फिक्स कर दीजिएगा। सारे बन बनाने के बाद आप इसके ऊपर Oil लगा दें और इसको छोड़ दें। आप चाहे तो इसको रेफ्रिजरेट करके भी रख सकते हैं। जब आपके मेहमान आए उस टाइम पे आप इसको सेक के गरम-गरम भी दे सकते हैं, पहले से बना के रख सकते हैं, क्योंकि इस प्रोसीजर में ज़्यादा टाइम लगता है। तो अब देखिए मैंने ये तवा जो है वो गरम कर लिया है और इस तवे पे मैं शैलो फ्राई करूँगी। आप चाहें तो इसको डीप फ्राई भी कर सकते हैं, उससे जैसे लो मीडियम आंच पे आप इसको फ्राई भी कर सकते हैं। उससे इसकी परतें बहुत अच्छे से खुलेंगी और जो पराठा आपका परोठा बनेगा वो बहुत अच्छा खस्ता बनेगा। बट मैं जो है शैलो फ्राई कर रही हूँ, इसमें थोड़ा सा टाइम ज़्यादा लगेगा, लेकिन थोड़ा सा Oil कम हो जाएगा इसमें, जो कि अभी गर्मी है तो इतना ऑयली ऑयली खाना सही नहीं लगता, तो इस वजह से मैं इसको शैलो फ्राई कर रही हूँ ताकि बच्चे भी आराम से खा सकें। तो देखिए कितने अच्छे से इस पर कलर आ रहा है। अब मैं इसको थोड़ा सा दबा दूंगी ताकि इसकी लेयरिंग जो है वो और अच्छे से निकल के आए बाहर, थोड़े पतले हो जाएं। कलर देखिए आप इसका कितना प्यारा खूबसूरत सा कलर आ रहा है। देख के ही मुंह में पानी आ रहा होगा कि फ़ौरन से खा लें, फटाफट से बन जाए और खा लें।
आ, मैंने ना जब बच्चे खा रहे थे तो मैंने इसकी एक क्लिप बनाई थी, मैंने बच्चों की भी क्लिप बनाई थी कि बच्चे बताएंगे कि कैसा बना है, क्योंकि मैं बना के उनकी शक्लें देखती रहती हूँ कि बेटा बताओ कैसा बना है, या किसी को देती हूँ तो उनसे रिव्यू ज़रूर लेती हूँ। तो मेरे बच्चों ने इतने अच्छे अच्छे एक्शन कर कर के मेरे को बताए थे ना कि मेरे को मज़ा आ गया। तो देखिए कलर देखिए कितने अच्छे से क्रिस्पी हो गए हैं ये। और इसको ना मैं साइडों से भी थोड़ा सा सेक रही हूँ ताकि जो इसके साइड्स हैं ना वो भी क्रिस्पी हो जाएं और अच्छे से देखने में भी बहुत अच्छे से लगे, कच्चे कच्चे ना लगें। और अगर आप इसको फ्राई करेंगे तो फ्राई करने में तो सब जगह से अपने आप ही फ्राई हो जाएंगे, तो आपको टेंशन लेने की ज़रूरत नहीं है। सेकने में थोड़ा सा इस चीज़ का ध्यान देना पड़ेगा। तो फ्रेंड्स आपको मेरी रेसिपी कैसी लगी, पसंद आई तो प्लीज़ लाइक शेयर ज़रूर करिएगा, अपने प्यारे प्यारे कमेंट ज़रूर दीजिएगा। आपके कमेंट्स पढ़कर मुझे बहुत ही मोटिवेशन मिलती है। अपना प्यार और साथ मेरे साथ ऐसे ही बनाए रखिएगा, और जो आप अपना प्यारे प्यारे कमेंट करते हैं वो ऐसे ही करते रहिएगा। मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में। Thanks for watching, bye bye.